ठीक है, आज जो हम यहाँ पर बात करेंगे वो करेंगे Muzaffarpur Railway Board की ALP के बारे में। यहाँ पर कितनी वैकेंसी है आपकी टोटल, 2018 में कितनी वैकेंसी थी, 2024 में आपकी कितनी वैकेंसी है और यहाँ पर 2018 में आपकी कट ऑफ क्या रही थी, 2024 में आपकी कट ऑफ कितनी रह सकती है, तो उसी के बारे में यहाँ पर चर्चा करने वाले हैं। सभी कैटेगरी का डाटा मैंने आपका लिया है, UR, SC, ST, OBC, EWS, ex serviceman. तो यहाँ पर 2018 में कितनी वैकेंसी थी, 2024 में कितनी वैकेंसी है, 2018 में आपकी कट ऑफ क्या रही थी, तो यहाँ पर सारी चर्चा करने वाले हैं। अगर आप यहाँ से रेलवे बोर्ड चेंज करना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर देख लें ये कट ऑफ पिछली 2018 की और वैकेंसी कितनी थी और कितनी कट ऑफ गई थी। तो यहाँ पर देखिए, अगर बात करें 2018 की मुजफ्फरपुर में, तो मुजफ्फरपुर की अगर यहाँ पे बात करें तो आपकी जो जोन आता है ECR के अंतर्गत रेलवे बोर्ड में आपकी मुजफ्फरपुर बोर्ड में ECR zone के अंतर्गत वैकेंसी आती हैं। तो 2024 में यहाँ पर जो टोटल वैकेंसी है अगर उसकी बात की जाए, 2024 में यहाँ पर मात्र आपकी 38 वैकेंसी हैं 2024 में। 2018 की अगर यहाँ पे बात करें तो यहाँ पर 456 वैकेंसी थी 2024 में, सॉरी 2018 में 456 वैकेंसी थी और इस बार यहाँ पर मात्र नाम मात्र वैकेंसी हैं 38। तो यहाँ पर जो कट ऑफ रही थी दो 2018 में उसकी बात की जाए तो 456 वैकेंसी पे कैटेगरी वाइज जो वैकेंसी थी कट ऑफ कितनी रही थी वो भी यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर जो जनरल की वैकेंसी थी वो 230 वैकेंसी थी और यहाँ पे जो जनरल की कट ऑफ रही थी 230 वैकेंसी पे वो 68.58 प्लस में आपकी कट ऑफ रही थी जनरल की। इस बार यहाँ पर मात्र 15 वैकेंसी हैं आपकी जनरल की। एससी की बात करें तो यहाँ पर अड़सठ वैकेंसी थी एससी की और यहाँ पे जो एससी की कट ऑफ गई थी वो 43.61 प्लस में आपकी कट ऑफ गई थी एससी की। इस बार यहाँ पर आपकी मात्र 5 वैकेंसी हैं एससी की। एसटी की बात करें तो यहाँ पर आपकी 35 वैकेंसी थी एसटी की और यहाँ पे जो कट ऑफ गई थी एसटी की वो 54.55 प्लस में आपकी कट ऑफ गई थी एसटी की। इस बार यहाँ पर मात्र आपकी 3 वैकेंसी हैं एसटी की। ओबीसी की बात करें तो यहाँ पर आपकी 123 वैकेंसी थी ओबीसी की 18 में और यहाँ पे जो कट ऑफ गई थी ओबीसी की 61.09 प्लस में आपकी कट ऑफ गई थी ओबीसी की। इस बार यहाँ पर आपकी मात्र 11 वैकेंसी हैं ओबीसी की। ठीक है, उसके बाद ईडब्ल्यूएस की आपकी 2018 में वैकेंसी नहीं थी, इस बार यहाँ पर आपकी 4 वैकेंसी हैं ईडब्ल्यूएस की।
एक्स सर्विसमैन की यहाँ पर बात करें तो छियालीस वैकेंसी थी और यहाँ पे कट ऑफ हमें नहीं मिली है एक्स सर्विसमैन की, और इस बार यहाँ पर आपकी चार वैकेंसी हैं एक्स सर्विसमैन की। तो यहाँ पर अगर कट ऑफ की बात करें तो पिछले मुकाबले कट ऑफ आपकी बहुत ही यहाँ पर हाई जाने वाली है, क्योंकि मात्र अड़तीस वैकेंसी हैं। तो पिछले मुकाबले कट ऑफ आपकी यहाँ पर हाई रहेगी, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। अगर आप यहाँ से आवेदन किया है, अगर आप रेलवे बोर्ड चेंज करना चाहते हैं, अगर आपकी तैयारी बहुत ही हाई है लेवल की है, तो आप यहाँ पर बने रहें, क्योंकि यहाँ पर फाइट बहुत अच्छी होगी कंपटीशन में। बाकी आप यहाँ से बोर्ड चेंज करना चाहते हैं, जिनकी थोड़ी तैयारी कम है या और कोई वजह है, तो आप यहाँ से कर सकते हैं चेंज, क्योंकि यहाँ पे वैकेंसी नहीं बढ़ी है, बाकी अदर बोर्डों में वैकेंसी एलपी की बढ़ी है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। कट ऑफ यहाँ पर बहुत ही हाई रहेगी पिछले मुकाबले, तो चाहे आपकी कोई सी भी कैटेगरी हो, कट ऑफ यहाँ पर बहुत हाई रहेगी, क्योंकि वैकेंसी बहुत ही यहाँ पर नामात्र के मुकाबले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अगर आप बोर्ड चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, यहाँ से यहाँ से आप बोर्ड चेंज कर सकते हैं, आपके पास मौका है ये, तो आप यहाँ से बोर्ड चेंज कर सकते हैं। किसी बोर्ड में अगर आप अदर बोर्ड में जाना चाहते हैं तो उसकी कट ऑफ मैंने डिस्क्रिप्शन में नीचे डाली हुई है, वहाँ से सभी बोर्ड की कट ऑफ देख लें और उसके बाद आप अपना आवेदन चेंज कर सकते हैं। कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट में हमारा WhatsApp नंबर दिया हुआ है, वहाँ से डिस्क्रिप्शन में हमारा WhatsApp नंबर दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप हमसे भी पूछ सकते हैं, कमेंट में भी पूछ सकते हैं, और WhatsApp Group, Telegram channel को ज़रूर ज्वाइन कर लें। मिलते हैं कल किसी नए टॉपिक के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।